दोस्तों, अगर आप अपने मोगरे के पौधे में ढेर सारे फूल पाना चाहते हैं तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने garden में लगे हुए मोगरे के जो पौधा है उसमें क्या केयर करें, मतलब अभी उसमें कौन-कौन से ऐसे काम कर दें जिससे बाद में इस मोगरे के पौधे में फूल आएँ बहुत सारे। आज मैं आपको कंप्लीट केयर बताने वाला हूं mogra plant की कि मैं कैसे इसकी प्रूनिंग करने वाला हूं, क्या मैं इसमें खाद दूंगा, कौन सा मैं इसमें स्प्रे करूंगा ताकि इसमें रोग ना आए। ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेंगी, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक और आप देख रहे हैं terrace and gardening YouTube channel. यदि आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मैं जब भी इस तरह के वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। देखिए, मैंने मेरे टेरेस garden में ढेर सारे पौधे लगा रखे हैं और इन्हीं में से एक है ये फूलों वाला पौधा मोगरे का Plant. अब ये बहुत ही अच्छा पौधा माना जाता है क्योंकि इसमें जो फूल आते हैं उसमें बहुत अच्छी खुशबू आती है और सबसे बड़ी खासियत यह है कि ये गर्मियों में फूल देता है। तो इसकी जो केयर करने होता है आपको, मतलब जो केयर है वो सर्दियां जैसे ही ख़त्म हो उसके बाद आपको करना शुरू करनी है। ये देख सकते हैं आप, ये मेरा जो मोगरे का Plant है ये इस प्लास्टिक के पॉट में लगा हुआ है। तो आप चाहें तो प्लास्टिक के पॉट में इसे लगा रखें, grow bag में लगाए हों या मिट्टी के गमले में, केयर सेम ही होंगी। तो सबसे पहले मैं इसकी क्या करूँगा, मैं जल्दी से बता देता हूँ उन लोगों के लिए जिन्हें लगता है कि मैं वीडियो बहुत लंबा बनाता हूँ। तो सबसे पहले मैं इसकी प्रूनिंग करूँगा। प्रूनिंग के लिए आपको कटर लेना होगा, कटर से मैं इसकी प्रूनिंग करूँगा। इसके बाद मैं इसमें दूंगा खाद, जो कि मैं गोबर की खाद और नीम खली का इस्तेमाल करूँगा। उसके बाद मैं करूँगा इसमें स्प्रे, जिसमें मैं नीम ऑयल का स्प्रे करने वाला हूँ। ये पूरी मेथड मैं आपको बताऊँगा कि कटिंग कैसे करनी है, खाद कैसे देना है और स्प्रे कैसे करना है। उसके बाद इस पौधे को आपको रखना कहाँ है, क्योंकि वो बहुत इम्पोर्टेंट है। अगर आपने मोगरे के पौधे को जो गलत जगह रख दिया या ऐसी जगह रख दिया जहाँ पर धूप कम आती है तो फिर उसमें फूल नहीं आएंगे। तो ये जो अभी मैंने जो शॉर्ट में समझाया ये उन लोगों के लिए था जो अब खुद ही ये काम करना चाहें तो वो यहाँ से वीडियो को स्किप कर सकते हैं और बाकी आप लोग जो इसकी कंप्लीट केयर देखना चाहते हैं वो वीडियो में कंटिन्यू बने रह सकते हैं। तो अब एक एक पॉइंट पर बात करते हैं और एक एक चीज़ों को करना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले करते हैं इसकी प्रूनिंग। अब देखिए, प्रूनिंग करने के लिए आपको लेना है इस तरह से कटर, और कटर को कर लेना है अच्छे से डिसइनफेक्टेड, मतलब साफ। आप किसी भी सैनिटाइज़र से या रबिंग अल्कोहल से इसे कर लीजिए साफ। तो ये मैंने कटर को साफ कर लिया है। इसके बाद हम कट करेंगे। अब जो mogra plant है इसकी प्रूनिंग का मैं एक सीक्रेट बताता हूँ आपको। आपको क्या करना है, ये जो नोड होती है इसके ऊपर से इसे ऐसे कट करना है ताकि यहाँ से जो है दो ब्रांचेस अब निकलेंगी। और ये सूखी ब्रांच है तो इसे मैं हटा देता हूँ। सबसे पहले मैं नीचे से आपको बता देता हूँ, जो ये आप बॉटम देख रहे हैं यहाँ पे जितनी भी ये सूखी ब्रांचेस दिख रही हैं आपको या एक्स्ट्रा ब्रांचेस दिख रही हैं, हमें इन्हें हटाना है। इस तरह से क्लीन करना है, नीचे बहुत ज़्यादा हमें ब्रांचेस नहीं रखनी है। और जैसे ये आप देख रहे हैं ये ऊपर ब्रांच आई हुई है, यहाँ से ये वी शेप में है, तो इसमें जो हम इसकी नोड है ये वाली यहाँ से इसे कट कर देंगे, तो अब यहाँ से नई जो है ग्रोथ हो जाएगी। इसके बाद ये जो आप देख रहे हैं अंदर की तरफ जितनी भी ब्रांच हैं, अंदर की तरफ की ब्रांचों को आपको कट कर देना है ताकि इस पौधे में प्रॉपर एयर सर्कुलेशन होता रहे, हवा प्रॉपर तरीके से आती जाती रहे। यहाँ से इसकी स्टेम को काटेंगे। अब देखिए ये मैंने सेपरेट कर ली है। अब इसको मैं क्या करूँगा, देखिए यहाँ से बहुत सारी ग्रोथ हो रही थी तो मैं नीचे से काट दूंगा ताकि यहाँ से ग्रोथ होने लगे। इसके बाद ये मैं यहाँ से हटा देता हूँ। और हमें मोगरे के पौधे को बुशी बनाना है तो हमें इसे इतना बड़ा जो है नहीं रखना है, हम इसकी ब्रांचेस को नीचे से काटेंगे, लगभग एक से दो फीट पर ही हम इसे कट कर देंगे इस तरह से। जो भी ये एक्स्ट्रा ग्रोथ हैं इन्हें ज़रूर हटा दीजिए और सूखी ब्रांच बिल्कुल भी नहीं रखनी है। अब आप देख रहे हैं ये एक टेढ़ी ब्रांच है, ऊपर की तरफ जा रही है, तो हम इसको यहाँ से कट करेंगे। इसके बाद ये जो भी शेप में बनी हुई है इसको हम यहाँ से यहाँ से कट करेंगे। अब ये बहुत बड़ी है तो इसे भी हम यहाँ से कट कर देंगे। और ये जो आप देख रहे हैं सेम ब्रांच है, ये भी वी शेप में हम इसे बनाएंगे, तो इसे भी हम यहाँ से और इसके यहाँ से कट कर देंगे। अब यहाँ पर भी सेम है तो इसको यहाँ से कट करना है। और देखिए अब ये जो ब्रांच है ये थोड़ी सी अच्छी है तो इसकी मैं अभी कटिंग भी लगा दूंगा, मैं वो तरीका भी आपको बता दूंगा कि कैसे आप इसकी कटिंग बना सकते हैं। यहाँ से इसे कट कर देना है और इस ब्रांच को भी हम थोड़ा सा यहाँ ग्रोथ तो हो रही है तो नीचे से यहाँ से कट करेंगे। अब देखिए ये काफ़ी अच्छी कटिंग बन जाएगी इसकी हमारी, तो इसे मैं यहाँ से कट कर लूँगा और ये हमारी इसकी हम कटिंग बनाएंगे। अभी आप देख रहे हैं कितनी इसकी कटिंग होती जा रही है, तो ये कितना छोटा होता जा रहा है। और ये लकड़ी को भी मैं यहाँ से निकाल रहा हूँ क्योंकि अब इसकी ज़रूरत नहीं होगी यहाँ पर। ये ब्रांच को हटाएंगे हम क्योंकि ये बिल्कुल नीचे है और अंदर की तरफ है।
ये देखिए, तो ये हो गई हमारे मोगरा के Plant की प्रूनिंग। आप इसको सेमी हार्ड प्रूनिंग बोल सकते हैं। बिल्कुल जो हार्ड प्रूनिंग होती है उसको बेस से काटा जाता है और सॉफ्ट प्रूनिंग में ऊपर की टिप काटी जाती है। तो हमने इसकी सेमी हार्ड प्रूनिंग कर दी है और एक दो ब्रांचेस और मुझे दिखी तो इन्हें भी हटा देते हैं। ये देखिए, तो अब हमने ये सारा हटा दिया है, इसको भी मैं कट कर देता हूँ। ये देखिए, तो अब हमने इसको क्या किया है, अच्छे से कर दिया है प्रून। अब दूसरा हमारा काम क्या आता है, दूसरा हमारा काम आता है इस मोगरे की जो है मिट्टी चेक करना। हम अच्छे से अब इसकी मिट्टी चेक करेंगे। तो मैं कैमरे को पास ले आता हूँ। अब ये पत्ती जो है ये बाद में हमारे काम आएंगी मल्च के, तो अभी तो फ़िलहाल हमें इसे हटाना होगा, बाद में हम इन्हें फिर से यहाँ पर मल्च की तरह इस्तेमाल करेंगे। नीचे भी हम देख लेंगे अच्छे से कि किसी भी तरह का अगर कोई और स्टेम छूट गई है तो आप उसे हटा दें। जैसे ये रखी हुई है यहाँ पर, ये एक छोटी सी स्टेम है, इसे मैंने हटा दिया है। अब देखिए, इस तरह से ट्रॉवल की मदद से आपको करनी है गुड़ाई, इस तरह से हल्की सी, और रूट आ जाएंगी। आपको ये दिख रही हैं, देखिए ये रूट हैं। तो इस तरह से हम करेंगे गुड़ाई। और पौधे की रूट काफ़ी हेल्दी हैं इसकी, जो हमारा अभी मोगरे का पौधा है। तो ये रिपोर्ट की अभी इसको ज़रूरत नहीं है, लेकिन कभी आपका पुराना पौधा है, अगर आप देख रहे हैं कि दो साल से लगा है, लंबे समय से लगा हुआ है, तो आप ज़रूर चेक कर लें। अगर उसमें रिपोर्ट की उसको ज़रूरत है तो आप इस समय इसे रिपोर्ट भी कर सकते हैं किसी बड़े grow bag में, या रूट प्रून कर दीजिए एक्स्ट्रा रूट। इस तरह से गुड़ाई करनी है। देखिए रूट से बिल्कुल भी आपको डरना नहीं है। ये जो रूट थोड़ी बहुत डैमेज होती हैं, इस तरह से आप देख सकते हैं, ये रूट जो आ गई हैं, इससे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अब मैं थोड़ी सी इसकी जो मिट्टी है वो मैं निकाल लेता हूँ बाहर। अच्छा, ये मिट्टी बहुत अच्छी होती है, इसको आपको फेंकना बिल्कुल भी नहीं है, इसका इस्तेमाल भी हम करेंगे। और इस मोगरे का अपडेट वीडियो भी आपको मिलेगा, इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। अब देखिए, मिट्टी निकालने के बाद जो भी हार्ड सरफेस था, अब हम फिर से उसकी थोड़ी सी हल्की सी और गुड़ाई करेंगे ताकि ये रूट अच्छे से हमें दिखने लगें। ये आप देख सकते हैं।
अब इसके बाद हम इसमें क्या करेंगे, डाल देंगे नीम खली। तो ये हमारा नीम खली का पाउडर है, देखिए ये आपको मिल जाएगा वेबसाइट ऑर्गेनिक बाज़ार डॉट नेट पर। तो एक गमले में एक मुट्ठी नीम खली आप इस्तेमाल कीजिए। और इसके बाद मैं यहाँ पर डाल रहा हूँ ये गोबर की खाद, ये देख सकते हैं आप गोबर की खाद है, ये भी आपको मिल जाएगी वेबसाइट ऑर्गेनिक बाज़ार डॉट नेट पर, वहाँ से आप इसे ख़रीद सकते हैं। और ये पुरानी होनी चाहिए, आप देख सकते हैं बिल्कुल ये पुरानी है, डिकम्पोज होनी चाहिए। ताज़ी गोबर की खाद का इस्तेमाल ना करें, वरना फ़ायदे की जगह आपको नुकसान हो सकता है। तो कितना डालेंगे, लगभग 300 से 400 ग्राम, आधा केजी तक आप इसमें डाल सकते हैं। डिपेंड करता है आपका पॉट कितना बड़ा है, आपने कितनी मिट्टी निकाली है, उन सब चीज़ों पर पूरा डिपेंड करेगा आपकी खाद देने का तरीका। अब देखिए इस खाद को पहले तो थोड़ा सा हमें मिक्स कर देना है इस तरीके से। और जो हमने मिट्टी निकाली थी ये मिट्टी, इसकी हल्की सी ऊपर से इस तरह से हम परत बना देंगे। खाद को कभी भी ऊपर खाली नहीं छोड़ा जाता, इस चीज़ का ध्यान रखें। उसको आपको मिट्टी से इस तरह से कवर कर देना है। और जैसे ही हम अभी पानी देंगे तो ये मिट्टी और अच्छे से हमारी सेट हो जाएगी। तो अभी लगाने के बाद इस तरह से खाद देने के बाद आपको तुरंत दे देना है पानी। तो ये वाटरिंग कैन है, देखिए इस वाटरिंग कैन से हम आराम से पानी देंगे। और पानी आपको इतना देना है कि नीचे से ड्रेन होल से पानी आपका बाहर आते हुए दिखना चाहिए। इससे आपको इसके ड्रेन होल भी पता चल जाएंगे कि आपके पॉट के ड्रेन होल बंद तो नहीं हैं, और अगर ड्रेन होल बंद हैं तो फिर आपको इसे पूरा बाहर निकालना होगा। बाहर निकालने के बाद इसे चेक करना होगा, इसके ड्रेन होल सही करने होंगे, फिर इसको रिपोर्ट करना होगा। इस चीज़ का ध्यान रखें। तो जब तक ये पानी नीचे जा रहा है हम क्या करेंगे, इसके ड्रेन होल जब हमें पता चलेंगे तब तक हम क्या करते हैं, अब आप देख रहे होंगे इसकी पत्तियां थोड़ी सी कहीं-कहीं थोड़ी सी डल दिख रही हैं, तो इनको हमें क्लीन करना है। अब क्लीन करने के दो तरीके हैं, या तो आप सादा पानी ले लें। मैंने क्या किया हुआ है, इस पानी में नीम ऑयल को मिक्स किया हुआ है। नीम ऑयल को मिक्स करने का फ़ायदा ये होता है कि अब जो हमने ये प्रूनिंग कर दी है, इसके बाद इस पर दूसरे कोई भी इंसेक्ट आकर नहीं बैठेंगे, इसलिए मैं नीम ऑयल के पानी से इसको क्लीन कर रहा हूँ। बाकी आप नीम ऑयल का स्प्रे बार-बार, मतलब कि हफ्ते में एक बार ज़रूर कर दें, जिससे कि ये पत्तियाँ अच्छी साफ़ रहें। और आपको ध्यान रखना है, स्प्रे ऊपर और नीचे क्योंकि क्या होता है, इस मोगरे के पौधे में स्पाइडर माइट का बहुत ज़्यादा अटैक होने लगा है अभी, तो उससे बचने के लिए नीम ऑयल कारगर होता है। स्पाइडर माइट क्या होता है, पीछे लग जाते हैं और इसको पूरा जाला जैसा बना लेते हैं, एक जाल बना लेंगे और फिर वो धीरे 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 पूरे पत्तों पर अटैक करेंगे और पूरे पत्ते इन्फेक्टेड हो जाएंगे और पूरे इनको खा जाएंगे वो, तो पौधा हमारा सूखने लगता है। और देखिए ये काफ़ी दिन से साफ़ नहीं हुआ था, तो अच्छा आपको डीप क्लीन करना है। इस तरह से प्रेशर पंप ले लीजिए, ये दो लीटर का स्प्रे पंप है, ये देख सकते हैं आप, काफ़ी अच्छा स्प्रे पंप है और काफ़ी लंबा चलता है। अच्छा देखिए, नीम ऑयल का जो स्प्रे है आप इस मिट्टी में भी कर सकते हैं, इससे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। और ये जो पानी है मिट्टी में कोई भी जो है नुकसान नहीं करता, तो पूरे पौधे पे कर दीजिए और स्टेम पर कर दीजिए। जो हमने अभी कटिंग की है उस पर भी अच्छे से कर दीजिए। और ये हमने डीपली इसमें कर दिया है नीम ऑयल का स्प्रे। और अब हमारा ये जो मोगरे का पौधा है बिल्कुल तैयार है नई ग्रोथ के लिए और फ्लावरिंग के लिए। तो इस तरह से आप जो है अपने मोगरे के पौधे की केयर कर सकते हैं अभी समर सीजन के लिए। समर सीजन में फिर आएंगे इसमें ढेर सारे फूल, और हर साल साल में एक बार इसकी इस तरह से आपको केयर करनी है। आपके मोगरे का पौधा सालों साल हरा भरा बना रहेगा और फिर ढेर सारे फूल आपको देता रहेगा। तो मोगरे के Plant की केयर का ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं। अगर आपके कोई डाउट हैं इस पौधे को लेकर या इस वीडियो में जो भी मैंने केयर टिप्स बताई हैं मोगरे की उसको लेकर, तो कमेंट्स ज़रूर करें। साथ में इस मोगरे के पौधे का अपडेट जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। garden टूर के वीडियो में आपको इसका अपडेट मिल जाएगा। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे किसी अगले वीडियो में। तब तक के लिए हैप्पी Gardening.